नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, लगातार एग्ज़ाम नज़दीक आ रहे हैं, कुछ एग्ज़ाम और आने वाले कुछ नए एग्ज़ाम भी होंगे। पिछली सरकार के द्वारा जब नए जिलों का गठन किया गया था, उसके उपरांत ही दोस्तों एक बहुत बड़ा संशय स्टूडेंट के मन में आया था कि अब क्या किया जाए, कि लगभग ज्योग्राफी राजस्थान की बदल गई थी, पुरानी किताबें पुराने नोट्स हैं वो पुराने ही हो गए थे, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर अपडेटेड कंटेंट पूछा जाएगा कि नहीं, इस बात को लेकर काफ़ी संशय बना हुआ था। और उसी समय मैंने आपको बताया भी था और लगातार मैं कुछ वीडियो के माध्यम से ये बताता भी रहा था आपको कि आपको सिर्फ नया कंटेंट ही पढ़ना है। राजस्थान GK का नया कंटेंट एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा, पुराने कंटेंट के ऊपर सवाल नहीं मिले, क्योंकि अपडेट हो चुका है। नए जिलों का नोटिफिकेशन भी दोस्तों जारी कर दिए गए थे, लेकिन मिसमैच हो रहा था स्टूडेंट के बीच में कि सिर्फ नया कुछ नए बता रहे थे, कई ये कह रहे थे कि तैंतीस जिले बने, कई कह रहे थे पुराने वाला पूछा जाएगा, डाटा आया नहीं है, तो बहुत से कयास लगाए जा रहे थे। लेकिन मैंने स्पष्ट रूप से आपको उस समय बताया था कि आपको नया ही कंटेंट पढ़ना है, जो अपडेट हुए हैं, जो चीज़ें चेंज हुई है, जो बदली हैं, उनको ही ध्यान में रख के चलना है। और इस बात को मैंने उस समय बताया भी था और अब आपके पास आपको खबर भी पहुंच गई होगी। सुबह से काफ़ी वीडियोस को समय नहीं मिला मुझे, और मैं टेलीग्राम पे वो कटिंग है न्यूज़पेपर वाले डाल दूंगा, आपको वीडियो के नीचे शो भी हो रही होगी। कर्मचारी चयन बोर्ड का जो अध्यक्ष है उन्होंने बताया कि नए जिलों के ऊपर ही सवाल पूछे जाएंगे, साफ साफ मेंशन कर दिया है। जैसे सूचना सहायक का एग्जाम होने वाला है ना, तो उसमें अपडेटेड कंटेंट के ऊपर ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पुराने GK है उस पर प्रश्न नहीं बनेंगे, इस बात को ध्यान करना। और नया GK जो बदला है, जहां पर बदलाव हुए हैं, उनसे संबंधित अगर प्रश्न एग्जाम में आते हैं तो आपके नए जो आंसर हैं वही सही होंगे, पुराने वाले के हिसाब से सही नहीं माना जाएगा। ये बात स्पष्ट रूप से बता दी गई है। और आगामी जितने भी एग्जाम होंगे, चाहे जूनियर अकाउंटेंट है, आगे और भी पशु परिचर की भर्ती आएगी, REET वाली आएगी, बहुत सारे एग्जाम्स काफ़ी नए, तो सभी के अंदर नया कंटेंट ही आएगा, इस बात को ध्यान में लेके चलना है। पुराना नहीं पूछे। जिलों का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, कई भ्रमित करने के लिए वीडियोस डालते रहते हैं कि तैंतीस जिले बनेंगे, फलाना होगा ढिमको। सरकार का एक ही काम नहीं कि एक सरकार जिले पचास बढ़ा देगी और दूसरी कम कर देगी, ये सरकार का काम नहीं है, खेल नहीं खेलना गुड्डा गुड्डियों का, ठीक है ना, वो बढ़ा देती है कम। जो चीज़ें ऑफिशियल है वो ऑफिशियली ही रहेंगी, चीज़ें चेंज हो चुकी है, बदलाव हो चुका है। दूसरी बात मैं आपको फिर बताना चाहता हूं कि मार्केट के अंदर अभी तक ऑथेंटिक सोर्सेस के साथ कोई डाटा अवेलेबल नहीं हुआ है। ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के आंकड़ों के माध्यम से, जो सरकार की साइट होती है वहां के वहां से आंकड़े लेकर आप चीज़ों को बदल सकते हैं, जो पढ़ सकते हैं। मार्केट में किताब लेने जाओगे, गाइड लेने जाओगे, हजारों copy paste copy paste market में चल रहा है। लोग दो घंटे के अंदर किताब को लॉन्च कर देते हैं, कॉपी इधर से किया इधर किया, ये चेंज हो गया वो। इससे आपके पास रियल कंटेंट नहीं पहुंच पाता है, जिसमें हजारों गलतियां हैं। उम्मीद करता हूं कि मेरी बात को आप समझ समझ गए होंगे कि आपको नया GK ही पढ़ना है।
अब पुराने GK पे फोकस नहीं करना। अगर पुराने GK कंटेंट आपके पास है तो वो पुराना हो चुका है, नया ही पढ़ना है। फिर कह रहा हूँ, मार्केट में कोई ऑथेंटिक सोर्स के साथ नहीं है, कॉपी पेस्ट चिपकाया जा रहा है और कॉपी पेस्ट के चक्कर में आकर आप अपने भविष्य के साथ नहीं खेलना। आपको अपने स्तर पर चेक करना है कि ये बुक आई है, ये नोट्स आए हैं, तो क्या नए GK के साथ अपडेटेड है, गलतियां है कि नहीं है। इस चीज़ को बारीकी से ध्यान करते हुए आपको लेके आना और उसको पढ़ना है। ठीक है, चीज़ें बहुत आएंगी, कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन कन्फ्यूजन दूर करने के लिए थोड़ा सा एनालिसिस चाहिए, वो आपको स्वयं को करना है। इस बार ज़्यादा होने की संभावना GK के अंदर। और इसके अलावा अदर सब्जेक्ट जैसे मैथ है, साइंस कहीं आ रही है, रीजनिंग आ रही है, तो उन पर ज़्यादा फोकस करें क्योंकि उनमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। वो आपका इस बार GK के मुकाबले प्लस पॉइंट ही होगा, उनमें अच्छा करते हैं। ठीक है, तो हो सकता है कि पुराने नए के चक्कर में बच्चों के आंसर्स काफ़ी गलत होने की संभावना रहेगी इस बार, तो थोड़ा सा अवेयर रह के तैयारी करनी है आपको। और जो कंटेंट आप पढ़ रहे हैं क्या वो सही है, क्या वो अपडेटेड है, तो उसको आप मद्देनजर रखते हुए अपनी तैयारी को मेंटेन करें। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। टेलीग्राम को यहाँ से ज्वाइन कर लेना, कई बार वीडियो नहीं बनता, कई बार अपडेट कोई होता है तो हम वहाँ पोस्ट कर देते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के अंदर आपको मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।